C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक नंबर तेरह। Darkhton Se Mohabbat. सफ़ा एक सौ तेरह। दरख्तों पर है Chidiyo का बसेरा, दरख्तों से मिले साया घनेरा। खुशी से चहचहाते हैं Parinde, Khuda की हमद गाते हैं Parinde. मुसाफिर Dhoop से घबरा के आए तो ठंडी छाँव में Aaram पाए। सफ़ा एक सौ चौदह। सड़क Maidaan रस्तों पर घरों पर, दरख्तों का असर है मौसमों पर। बड़ों की ये नसीहत याद रखें, दरख्तों को सदा आबाद रखें। दरख्तों की हिफाजत हम करेंगे, Darkhton Se Mohabbat हम करेंगे। शायर मिदहतुल अख्तर, सफ़ा एक सौ पंद्रह। मश्क, पढ़िए और समझिए। हमद, Khuda की तारीफ, सदा, हमेशा, बसेरा, ठिकाना, रहने की जगह, मुसाफिर, सफ़र करने वाला, नसीहत, सलाह, नेक काम करने का मशवरा, हिफाजत, देखभाल, निगरानी। सोचिए और बताइए। एक, Parinde दरख्तों पर क्या-क्या करते हैं? खाली जगह। दो, पेड़ पौधे मौसमों पर कैसे असर डालते हैं? खाली जगह। सफ़ा एक सौ सोलह। तीन, दरख्त हमारे किस किस काम आते हैं? चार, दरख्तों को सदा आबाद रखने का क्या मतलब है? खाली जगह। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। एक, दरख्तों पर है खाली जगह का बसेरा, ब्रैकेट में परिंदों या Chidiyo. दो, Khuda की खाली जगह गाते हैं Parinde, ब्रैकेट में हमद या नात। तीन, मुसाफिर खाली जगह से घबरा कर आएं, ब्रैकेट में बारिश या Dhoop. चार, दरख्तों को खाली जगह आबाद रखें, ब्रैकेट में सदा या सदा। पाँच, दरख्तों की खाली जगह हम करेंगे, ब्रैकेट में हिफाजत या बर्बादी।
नीचे दिए गए लफ्जों के वाहिद लिखिए। दरख्तों, खाली जगह। Chidiyo, खाली जगह। मौसमों, खाली जगह। बड़ों, खाली जगह। रस्तों, खाली जगह। घरों, खाली जगह। सफ़ा 117। नीचे दी गई तस्वीरों को देखिए और उन पर एक-एक जुमला लिखिए। इस सफ़े पर पांच तस्वीरें दिखाई गई हैं। चिड़िया, दरख्त, मकान, रास्ता, घोंसला। सफ़ा 118। पहला हर्फ बदलकर नया लफ्ज बनाइए। यहाँ कुछ तस्वीरें भी दी गई हैं जिनकी मदद से हर्फ बदलकर नया लफ्ज बनाना है। मिसाल, गांव, पाँव। यहाँ पाँव की तस्वीर दी गई है। माला, खाली जगह। यहाँ ताले की तस्वीर दी गई है। ऊंट, खाली जगह। यहाँ होंठ की तस्वीर दी गई है। दाल, खाली जगह। यहाँ जाल की तस्वीर दी गई है। चाय, खाली जगह। यहाँ गाय की तस्वीर दी गई है। दुकान, खाली जगह। यहाँ मकान की तस्वीर दी गई है। नज्म से ऐसे तीन मिसरे लिखिए जिनमें लफ्ज दरख्तों आया है। खाली जगह, खाली जगह, खाली जगह। सफ़ा 119। कीजिए। नीचे दिए गए लफ्जों की मदद से खाली खानों को भरिए। दिए गए अल्फाज: Parinde, चिड़िया, हमद, दरख्त, Maidaan, मौसम, सदा, Khuda. यहाँ एक जदवल दिया गया है जिसमें पांच सतर और नौ कॉलम हैं। दाईं से बाईं जानिब दिए गए पहले सतर के हुरूफ मीम, खाली जगह, खाली जगह, मीम, सीन, खाली जगह, अलिफ, खाली जगह, खाली जगह, चे। दूसरी सतर के हुरूफ खाली जगह, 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 चे। तीसरी सतर के हुरूफ सीन, हे, खाली जगह, दाल, खाली जगह, खे, खाली जगह, खाली जगह, खाली जगह।
चौथी सतर के हुरूफ। खाली जगह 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 खाली जगह, छोटी ये। पांचवी सतर के हुरूफ। खाली जगह, पे, खाली जगह, नून, खाली जगह, बड़ी ये, खाली जगह खाली जगह खाली जगह। पांचवें कॉलम में ऊपर से नीचे की तरफ सीन, खाली खाना खाली खाना खाली खाना खाली खाना। छठे कॉलम में ऊपर से नीचे की तरफ खाली खाना खाली खाना, खे, खाली खाना, बड़ी ये। सातवें कॉलम में ऊपर से नीचे की तरफ अलिफ, खाली खाना खाली खाना खाली खाना खाली खाना। आठवें कॉलम में ऊपर से नीचे की तरफ खाली खाना खाली खाना खाली खाना खाली खाना खाली खाना। नौवें कॉलम में ऊपर से नीचे की तरफ खाली खाना, चे, खाली खाना, छोटी ये, खाली खाना। बुलंद आवाज से पढ़िए और खुशखत लिखिए। नसीहत, खाली जगह, हिफाजत, खाली जगह, चहचहाना, खाली जगह, छांव, खाली जगह, घनेरा, खाली जगह। सफ़ा 120। नीचे दी गई तस्वीर में फर्क बताइए और लिखिए। यहाँ दो तस्वीरें दी गई हैं, जिनमें पहली तस्वीर में एक घास का Maidaan है जिसमें कुछ दरख्त हैं। एक दरख्त पर आम लगे हुए हैं और उसमें एक घोंसला है जिसमें चिड़िया बैठी हुई है। दूसरी तस्वीर में एक घास का Maidaan है जिसमें कुछ दरख्त और फूल हैं और एक दरख्त पर आम लगे हुए हैं। दरख्तों से हासिल होने वाली चीजों की एक फहरिस्त बनाइए। सफ़ा 121। लतीफ़ा या चुटकुला। उस्ताद, सरगर्म को जुमले में इस्तेमाल करो। शागिर्द, गर्मियों में नंगे सर घूमने से सरगर्म हो जाता है। पहेली, समोसा क्यों ना खाया, जूता क्यों ना पहना।
असातिज़ा के लिए हिदायात। तलबा से मुख्तलिफ़ दरख्तों पर गुफ्तगू करवाई जा सकती है। नज़्म को मुनासिब लबो लहजे और उतार चढ़ाव के साथ पढ़वाया जा सकता है। दरख्तों के फ़ायदे पर एक पैराग्राफ लिखवाया जा सकता है।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की Urdu की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। समई फनकार सुम्बुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T New Delhi, Bharat के ज़रिए पेश की गई।